नमस्कार दोस्तों, आज हम बनाएंगे अंडे पनीर और पालक वाला omlette. समय कम हो और सुबह जल्दबाजी होती है तो आप इसे ज़रूर बनाएं। देखिए बहुत ही Tasty बनता है। सबसे पहले हम एक बर्तन लेंगे, आप पतीला वगैरह कुकर वगैरह कुछ भी ले सकते हैं जो आपके पास आसानी से उपलब्ध हो। तो ये मैंने 5 अंडे लिए हैं। आप अपने घर के सदस्यों के मुताबिक कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो इनको हम तोड़ लेते हैं धीरे धीरे, कुछ इस तरह। देखिए ये मैंने अंडे तोड़ लिए हैं सारे। इसके बाद हम मिलाएंगे इसमें लाल मिर्च पाउडर। आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं अपने स्वाद के अनुसार। लाल मिर्च पाउडर और नमक अपने स्वाद अनुसार ले सकते हैं। देखिए कितना अच्छा लग रहा है देखने में भी। यह तेज़ वाली तीखी वाली हरी मिर्च है, इसलिए मैंने एक हरी मिर्च ली है और उसको बारीक टुकड़ों में काट लिया है। उसके बाद काला नमक, यह भी स्वाद अनुसार डालें और इसे हम अच्छी तरह मिलाएंगे 3-4 मिनट तक। आप जितना इसे मिलाएंगे उतना ही omlette में हमें स्वाद आएगा। उसके बाद काली मिर्च पाउडर, दोस्तों यह बहुत ज़रूरी है। हरी मिर्च और काली मिर्च पाउडर omlette में तो चाहिए ही चाहिए। इसके बाद यह थोड़ा अलग किस्म का है, 15 से 20 ml तक आप इसमें दूध डालें। दूध से क्या है कि हमारा जो omlette है फूला फूला बनता है और उसमें सफ़ेदी भी आ जाती है। उसके बाद हम घी डालेंगे। आप बटर लें तो वह भी ठीक है। तो मैं इसमें देसी घी डाल रहा हूँ, लगभग एक बड़ा चम्मच। उसको अच्छी तरह गर्म होने दें। बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। इसके बाद हम एक हरी वाली प्याज काट कर इसमें डालेंगे। जहाँ तक हो सके हरी वाली ही डालें। देखिए प्याज भुनने के बाद हमने अंडे का पेस्ट डाला। देखिए कितना अच्छा लग रहा है देखने में भी, बहुत ही बढ़िया। इसको डालकर आप हल्का हल्का घुमाते रहें और किनारों से ये जो पपड़ी नुमा हमारा अंडा है इसको इस तरह से कर लेंगे ताकि ये चिपके ना। उसके बाद हम ब्रेड लेंगे और दोस्तों ध्यान रहे बिल्कुल धीमी आंच पर हमें omlette बनाना है। ये बहुत धीमी कर रखी है मैंने गैस की फ्लेम। इसके बाद हम इसमें मीठे वाली चटनी डालेंगे। वाह, ये मैंने दोनों चटनी लिए हैं, रेड चिल्ली और आपका ब्लैक वाली, हम इसे ब्लैक ही बोलते हैं। आप कुछ भी ले सकते हैं, आप इसमें सॉस वगैरह भी डाल सकते हैं अपने हिसाब से। ये मैंने स्वीट चटनी ली है और दूसरी थी रेड चिल्ली चटनी। ब्रेड पर लगाएंगे। ब्रेड मल्टीग्रेन लिया है मैंने। उसके बाद इस पर हम हल्का सा काली मिर्च का जो पाउडर है वह डालेंगे। हल्का सा आप इस पर नमक भी डाल सकते हैं। और ये मैंने लिए हैं साथ में लाल मिर्च के बीज। और इसी दौरान हमें अपने omlette का भी ध्यान रखना है, कहीं लग ना जाए। वैसे लगने का डर नहीं है क्योंकि धीमी आंच पर मैं बना रहा हूँ। ये हमारी लाल मिर्च के बीज हैं, इससे खुशबू बहुत बढ़ जाती है। इनको ब्रेड के ऊपर ऐसे डालें, देखिए इस तरह। आप चाहें तो यहाँ पर चाट मसाला भी इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद हल्का सा हम यहाँ पर काला नमक और डालेंगे। omlette में हमने थोड़ा डाला था, तो अब हम अपने हिसाब से अपने स्वाद के अनुसार डालेंगे। थोड़ा थोड़ा, बिल्कुल ज़्यादा ना डालें। बहुत ही भीनी खुशबू आ रही है, बहुत ही बढ़िया। सुबह समय ना हो या ऑफिस जाने में देरी हो रही हो तो आप इसे जल्द ही बना सकते हैं। इसके बाद मैं ले रहा हूँ स्पिनच यानी पालक के पत्ते। ये लें, स्वास्थ्य के लिए बहुत बढ़िया, हार्ट के लिए बहुत बढ़िया होते हैं। ब्लड का जो सर्कुलेशन है उसको नॉर्मल रखता है ये। ये मैंने इसमें डाल लिए हैं ऐसे। उसके बाद हम लेंगे चीज़ स्लाइस।
आप सिंगल ही इस्तेमाल करें। देखिए इस तरह, और इसे हल्का हल्का दबाकर चिपका दें। यह मैंने ली है चॉकलेट, चॉकलेट का पेस्ट है ये। आप इसे किसी भी तरह किसी भी आकार में इसे स्लाइस के ऊपर यानी चीज़ स्लाइस के ऊपर ऐसे डाल लें। देखने में कितना अच्छा लग रहा है। और ऐसे डालकर इस omlette को पलट दें। ऐसे किसी चीज़ का सपोर्ट ले लें, दूसरे चम्मच का, और इसे पलट दें ताकि दूसरी तरफ से भी यह अच्छी तरह से पक जाए। काली मिर्च पाउडर हल्का हल्का छिड़क लें। नमक, काला नमक ही इस्तेमाल करें, रॉक साल्ट। बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। यह मैं हल्का चाट मसाला थोड़ा डाल रहा हूँ, यह ऑप्शनल है, आप डालें या ना डालें। वाह, अब हम इसे किसी प्लेट में ऐसे रख लेंगे। देखिए कितना अच्छा लग रहा है। आप इसके टुकड़े कर लें, साबुत चाहें तो साबुत ही तोड़ तोड़ कर खा सकते हैं। आप ऐसे किसी कटर की सहायता से इसको काट लें। कितना प्यारा लग रहा है। अब इसमें हरी चटनी, ग्रीन चिल्ली सॉस या पेस्ट कहें, वह डाल सकते हैं। मीठी चटनी लें, स्वीट चटनी, टमाटो केचप वगैरह भी डाल सकते हैं। ठीक है, thank you.